नमस्कार, मैं Sunil Verma आपका स्वागत करता हूं Result Mitra के प्लेटफॉर्म पर। आप सभी का स्वागत है इंडियन ज्योग्राफी की इस क्लास में, जहां पर आज हम बात करेंगे भारत के हिमालयी क्षेत्र पर, जहां पर कल भी हमने बात किया था, अर्थात भारत के हिमालयी क्षेत्र को कल हमने समझने का प्रयास किया था और उसमें जो ट्रांस हिमालय वाला भाग है वो मैंने आपको बता दिया था। और आप में से बहुत से बच्चों ने कहा कि सर ट्रांस हिमालय को हम जानते थे कि हिमालय के उत्तर में है, लेकिन आज तक इतना नहीं जान पाए थे कि ट्रांस हिमालय की इतनी विशेषताएं हैं और कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो जो भरोसा आपको ट्रांस हिमालय पर पैदा हुआ है वही आज हिमालय क्षेत्र पर अर्थात ग्रेटर मिडिल और शिवालिक के संदर्भ में भी देखने को मिलेगा। तो आज भी उसी तरह का हम लोग जो है कि एक लेवल टच करेंगे। और अगर आपने हिमालयी क्षेत्र पर पहले से पढ़ा है तो भी आप देखिएगा आज भी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। इसका मतलब है ये जो क्लास है आपके लेवल को और आगे लेकर जाएगी। और मेरा प्रयास यही रहता है हर क्लास में आपको उस लेवल तक पहुंचा दिया जाए जहां पर पहुंचने के बाद UPSC CSE के प्रश्न बहुत इजी लगने लगे, आसान लगने लगे। क्योंकि जो भी टॉपिक है, जो भी सिलेबस है, अगर वो हमें आसान लगने लग गया, इसका मतलब है कि हमारा उस सिलेबस पर कमांड है। और जब सिलेबस पर कमांड है, प्रश्न इजी लग रहे हैं, हम सही सॉल्व कर पा रहे हैं, तो कोई भी हमें फेल नहीं करेगा। क्योंकि UPSC CSE फेल करने के लिए नहीं बैठी हुई है, वह सही कैंडिडेट का इंतजार कर रही है। आपको प्रूव करना है कि आप ही वो सही कैंडिडेट हैं जिसका इंतजार UPSC CSE कर रही है। ठीक है, तो आप सभी का स्वागत है इस इंडियन ज्योग्राफी की क्लास में। अब देखो आज रविवार था तो हम चाहते तो छुट्टी ले सकते थे, हमारी टीम भी छुट्टी ले सकते थे, लेकिन हम लोगों ने कहा कि नहीं, हम छुट्टी नहीं लेंगे। हम लोगों ने पहले आपके लिए पीडीएफ पर काम किया, कुछ कंटेंट पर काम किया और हमने कहा क्लास भी करेंगे ताकि हम आपको आपके रिजल्ट के करीब जल्दी से जल्दी पहुंचा सकें। बहुत सिलेबस पड़ा है, अभी तो हम इंडियन ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, कुछ दिनों में मैपिंग की क्लास भी स्टार्ट हो सकती है अगर आपका सपोर्ट बना रहा। फिर इन्वायरमेंट का सेगमेंट है, पॉलिटी का सेगमेंट है, है ना, निबंध का सेगमेंट है, आंसर राइटिंग का सेगमेंट है। तो बहुत बड़ा सेगमेंट हमें और आपको कवर करना है, इसलिए हम जितनी तेजी से और जितनी अधिक मेहनत करेंगे वही हमारे लिए अच्छा होगा। मैं आगे बढ़ूं उससे पहले एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिए, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? क्या आप सभी लोग मुझे देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? सब लोग बता दीजिए, सब लोग बता दीजिए। Good afternoon, good afternoon, good afternoon.
रमेश यादव सर आपसे बात हो सकती है, कुछ डाउट है तैयारी को लेकर, आप पूरी बात अपने व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिए, हमारी टीम रिप्लाई दे देगी, क्योंकि ऐसे संभव नहीं हो सकता रमेश जी कि आ, मैं समय मैनेज कर पाऊँ। एक एक मिनट हमारे लिए बहुत कठिन पड़ रहा है, एक एक मिनट। आपको भरोसा भी नहीं है कि इस क्लास को आप तक पहुंचाने के लिए जो चार चार क्लासेस जा रही हैं, इनको पहुंचाने के लिए हमें कम से कम पंद्रह घंटे सोलह घंटे सिर्फ कंटेंट पर काम करना पड़ता है, और बाकी उसके बाद अपना जीवन और साथ ही साथ एक जो टेक्निकल चीज़ें हैं बहुत कठिन है। लेकिन हाँ, हमारी टीम जरूर आपके प्रश्न का जितने भी आपके डाउट्स होंगे उसको क्लियर करेंगे, चाहे हम वीडियो के माध्यम से करें या टेक्स्ट के माध्यम से, आप भेजिएगा। ठीक है, तो सब लोग आ गए, सब लोग आ गए, सेशन को स्टार्ट किया जाए, सेशन को स्टार्ट किया जाए। Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Miraj ji कहते हैं sir your teaching style is absolutely amazing, thank you so much, thank you so much, thank you so much. तो एक बार सेशन को बच्चों थोड़ा सा शेयर कर लीजिए, नंबर बता दीजिए सर। अभी Telegram पर सबको हम लोग नंबर नंबर प्रोवाइड करवा देंगे। आ, पूनम गोस्वामी जी कहते हैं सर क्लास डेढ़ घंटे की रख लीजिए जिससे जल्दी से हो पाए। ठीक है, बिल्कुल कर लेंगे। देखो मेहनत करने के लिए या जो भी आप कंटेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे, हम लोग सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। बस आपको भी जितना आप मुझसे उम्मीद कर रहे हो, हमारी टीम से कर रहे हो, उससे ज़्यादा आपको भी अपनी तरफ से दिखाना चाहिए कि सर हम भी सपोर्ट कर रहे हैं, हम भी आपकी मेहनत को समझ रहे हैं, हम भी आपकी टीम के जो है कि डेडिकेशन को समझ रहे हैं। आपसे मैं इसीलिए कहता हूं कि कम से कम पंद्रह बीस मिनट आप निकाला करो कि भैया क्लास के लिंक को कैसे अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाए, क्योंकि अगर आप बूस्ट नहीं करोगे, आपका समर्थन हमें नहीं मिलेगा, आपका सहयोग नहीं मिलेगा, तो कोई कितने दिन आप सोचो बिना किसी उम्मीद के मेहनत करेगा। इसलिए आपका भी मेहनत करना, आपको भी ये समझना होगा कि यह एक परिवार है, एक Result Mitra है। मित्र अगर आप बने हैं तो आपको भी मित्रता निभानी होगी। इसलिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जरूर कोई वीडियो जो भी आपको टॉपिक अच्छा लगे उसको अधिक से अधिक शेयर करके हमारी टीम का मनोबल बढ़ाते रहिए, जिससे हम अधिक अधिक क्लास लेकर आ सकें, अधिक मेहनत कर सकें। चले चले तो सेशन को एक बार बच्चों लाइक और शेयर कर लीजिए, एक मिनट में लाइक और शेयर कर लीजिए, अधिक से अधिक लाइक और शेयर कर लीजिए, सब लोग कर लीजिए, सब लोग कर लीजिए। इतने कहने के बाद तो बच्चे आपको खुद करना चाहिए, है ना, एक बार कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। ऑफिस आर के four point zero, thank you so much, thank you so much. ठीक है, कर लीजिए।
सभी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वर्ल्ड ज्योग्राफी की, इंडियन ज्योग्राफी की, I S P C S strategy video की, सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, कृपया प्लेलिस्ट को देख लीजिएगा। सर आप इकोनॉमिक पढ़ाते हैं ना, इकोनॉमी की क्लास होगी वो भी, लेकिन पूरा इकोनॉमी मैं नहीं पढ़ाता हूँ, जितने सेगमेंट पढ़ाता हूँ वो सेगमेंट मैं आपको पढ़ाऊंगा। चलिए सेशन को शेयर कर लिया होगा आप लोगों ने, मतलब हम उम्मीद करते हैं कि आपको ये तो समझ में आता होगा कि कोई रिक्वेस्ट कर रहा है तो हमें क्या अप्रोच रखनी चाहिए। चलिए हम बात कर लेते हैं भारत के हिमालय क्षेत्र पर। और कल हम लोगों ने हिमालय क्षेत्र को देखने और समझने का प्रयास किया था और मैंने ये सभी चीज़ें जो आपकी स्क्रीन पर दिख रही हैं कल मैंने आपको ये समझा दिया था। और हमने बताया था कि जो हमारा उत्तर पूर्वी हिमालयी क्षेत्र है यह कैसे बना हुआ है, इसकी जो है कि कुछ विशेषताओं से हमने आपको परिचित करवाया था, ओवरव्यू आपको इसका दिया था, ब्रीफ किया था इसके विषय में। फिर हमने कहा था कि हम एक एक हिमालय क्षेत्र को लेंगे और उसी क्रम में हमने कल ट्रांस हिमालय को देखा था। और ट्रांस हिमालय की जितनी विशेषताएं आप देख रहे हैं या जो आपकी स्क्रीन पर आ रही हैं, कल मैंने आपको समझा दिया था। कोई भी चीज़ मैं रटाता नहीं हूँ, ना मैं आपसे कभी रटने के लिए बोलता हूँ, ये कहता हूँ कि समझिए, क्योंकि मैं समझने और समझाने पर भरोसा करता हूँ। अगर आप UPSC CSE क्रैक करना चाहते हैं, स्टेट PCS क्रैक करना चाहते हैं, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आपकी समझ बढ़े, ना कि आपके रटने की क्षमता बढ़े, क्योंकि रटने की क्षमता से सिलेक्शन नहीं हो सकता। ठीक है, चलिए तो कल हम लोगों ने यहां तक देख लिया था। आज हम स्टार्ट करेंगे ग्रेट हिमालय से। ठीक है आ, सर बताइए एनसीईआरटी कब से स्टार्ट करें? बच्चे जो पढ़ रहे हो अभी चलते चलो, जैसे ही समय मिलेगा एनसीईआरटी भी स्टार्ट करेंगे और एनसीईआरटी भी क्लास सिक्स से स्टार्ट करेंगे और अल्टीमेट तरीके से करेंगे, बहुत जल्दी करने वाले हैं। ठीक है, तो एनसीईआरटी भी करेंगे। आ, पंकज जी कह रहे हैं सर मुझे संडे होने के कारण आपको लाइव देखने का मौका मिला। Thank you so much Pankaj ji, है ना, आपके लिए छुट्टी है, हमारे लिए क्लास है, है ना। चलिए कोई बात, ठीक है, तो आइए हम बात करते हैं। यहाँ पर देखिए स्क्रीन पर, स्क्रीन को अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर कुछ पर्वत अब आपके जाने पहचाने हो गए होंगे। कल हम लोगों ने इनको बड़े ध्यान से देखा था, कल हम लोगों ने ट्रांस हिमालय पर बात किया था। और देखिए कल ये देखा पामीर नोट, मैंने आपसे कहा था इसी पामीर नोट से जुड़कर एक रेंज निकलती है और ये देख सकते हैं कराकोरम रेंज। और कराकोरम के दक्षिण में देखिए लद्दाख, और लद्दाख के दक्षिण में देखिए जास्कर, और इधर देखिए कैलाश रेंज। और इन चारों को हम लोगों ने सम्मिलित रूप से एक नाम दिया था, वह था ट्रांस हिमालय। ट्रांस हिमालय। और ट्रांस हिमालय की क्या विशेषताएं हैं, किस रूप में प्रश्न पूछे जाते हैं, कौन-कौन से फैक्ट और कॉन्सेप्ट आप, कॉन्सेप्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, वो हमने कल डिस्कस कर लिया था। और ये जो ट्रांस हिमालय है, जैसा कि हम देख पा रहे हैं, चूंकि हिमालय के उत्तर में है इसलिए हमने ट्रांस नाम दिया था, सब चीजें हो गई थी। आज जो हमारी जर्नी होगी इसके दक्षिण में एक बड़ा सा पर्वत हमें देखने को मिलेगा एक रेंज के रूप में, और ये है ग्रेट हिमालय रेंज।
ये आपका ग्रेट हिमालय रेंज। अभी जो ग्रेट हिमालय रेंज है इसको ग्रेट क्यों बोलते हैं, यही पहला प्रश्न होगा कि सर ये भी हिमालय, ये भी हिमालय, ये भी पर्वत, ये भी है पर्वत। इसको ग्रेट बोलने के पीछे पहला तो कारण ये है कि इसकी लंबाई अधिक है, इसकी लंबाई अधिक है। मैंने आपको बताया था यहां पर एक सिंधु नदी है और सिंधु नदी के गॉर्ज से लेकर नामचा बरवा पर्वत जो कि अरुणाचल प्रदेश में वहां तक विस्तार रखती है। और इसको अगर देखें तो लगभग आपको 2500 किलोमीटर की लंबाई में यह पर्वतीय क्षेत्र देखने को मिलेगा। तो पहला है लंबाई अधिक। दूसरा, इसको ग्रेट इसलिए भी कहते हैं क्योंकि यह ऊंचा है, इसकी ऊंचाई क्या है, अधिक है। जैसे कि आपको पता है खली है ना, खली को द ग्रेट खली बोलते हैं। क्यों ग्रेट खली बोलते हैं? क्योंकि भैया क्या है, उनकी लंबाई, चौड़ाई और जो है कि ताकत क्या है, अधिक है। ठीक इसी तरह से यह जो पर्वतीय भाग है, सिर्फ लंबाई नहीं है इसकी, इसकी ऊंचाई भी है। यह ऊंचाई कितनी है, विश्व के सर्वाधिक, विश्व के सर्वाधिक ऊंचे पर्वतीय भाग, ऊंचे पर्वतीय भाग आपको इसी क्षेत्र में देखने को मिलेंगे। तो पहला कारण हो गया कि लंबाई अधिक है, दूसरा कारण हो गया ऊंचाई अधिक है, तीसरा कारण इसका महत्व भी अधिक है। अब आप कहोगे कि सर महत्व इसका अधिक कैसे है, इसका क्यों नहीं? इसके पीछे का कारण यह है, चूंकि यह जो आप देख सकते हैं पश्चिम से पूरब, इसका जो विस्तार पश्चिम से पूरब की ओर, और पश्चिम से पूरब की ओर विस्तारित हुआ यह पर्वतीय क्षेत्र क्या करता है, इधर साइबेरिया से आने वाले, साइबेरिया या ठंडे प्रदेश से आने वाले, ठंडे प्रदेश या फिर साइबेरिया से आने वाले, है ना, एकदम ठंडी हवाओं से हमारी रक्षा करता है, ठंडी हवाओं से हमारी रक्षा करता है। तो प्रश्न आएगा, अच्छा आपको ये दिख पा रहा है कि नहीं, दिख पा रहा है कि नहीं? कलर से कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा, पढ़ पा रहे हैं ना? कलर से कोई दिक्कत तो नहीं हो पा रहा, पढ़ पा रहे हैं ना आप लोग? एक बार बता दीजिए। सर मैंने व्हाट्सएप पर रिप्लाई मांगा था, अभी तक नहीं मिला। फांसी पे चढ़ा दो हमको, फांसी पे चढ़ा दीजिए। दस हजार लोग हैं और दस हजार लोग जब ये पूछते हैं, हमने देखा बहुत से बच्चों का देखा सर की क्लास के लिंक नहीं मिल रही, जबकि हमारी टीम ने भेजा हुआ। जो मैसेज भेजा जाता है उसको पूरा पढ़िए और अगर कोई जेन्युइन प्रश्न होगा तो टीम रिप्लाई देगी। और टीम भी चूंकि लिमिटेड टीम है, आप ही के जैसे स्टूडेंट लोग हैं, वो हमको सपोर्ट करते हैं, हमारे लिए हम साथ में बैठते हैं, तो वो देखेंगे, रिप्लाई जरूर देंगे। हमारी टीम किसी को इग्नोर नहीं करती। हमारी और आपकी कोई दुश्मनी थोड़ी है बच्चे कि हम आपको रिप्लाई नहीं देंगे बाकी लोगों को देंगे। हम देख नहीं पा रहे होंगे, या फिर आपका प्रश्न समझ में नहीं आया होगा, या फिर आपका प्रश्न बहुत रिलेवेंट नहीं रहा होगा, तो हम कैसे रिप्लाई देंगे। फिर भी देखा जाएगा, सभी आप रिप्लाई मिलेगा, निश्चिंत रहिए। पढ़ने पर फोकस कीजिए। व्हाट्सएप के रिप्लाई से और व्हाट्सएप के मैसेज से सिलेक्शन नहीं होगा, क्लास से सिलेक्शन होगा, इस पर फोकस कीजिए, ठीक है। कॉल के बारे में बताएं, कॉल नहीं, कैसा कॉल? कॉल संभव नहीं है, कॉल से बात नहीं हो पाएगी, कॉल से तो बात नहीं हो पाएगी। अच्छा, कुछ बच्चे क्या करते हैं, व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल करते हैं, तो देखो ऐसा मत किया करो, टीम ब्लॉक कर देगी। स्टडी प्लेटफॉर्म है, घर का ग्रुप नहीं है कि जब मन में आया चलो वीडियो कॉल कर दिया। प्रॉपर तरीके से थोड़ा सा देखो, तैयारी करना सिलेक्शन नहीं दिलाएगा आपको। तैयारी करते हुए अपनी पर्सनालिटी, अपनी सोच, अपनी प्रेजेंटेशन, अपने व्यवहार को भी हमें देखना होगा ना भाई, ठीक है। यहां पर आ जाइए, ठीक है, ठीक है, चल आगे बढ़े। तो हमने कहा, हमने कहा कि यह जो पश्चिम से पूरब की ओर हिमालय क्षेत्र है, ये ठंडे प्रदेश या साइबेरिया से आने वाली हवाओं से हमारी रक्षा भी करता है। तो पहला कारण हो गया लंबाई अधिक होना, दूसरा कारण हो गया ऊंचाई अधिक होना, तीसरा महत्व भी अधिक है। और महत्व को इस रूप में भी देखिए कि भारत को बोला जाता है कि यहां पर लगभग जो है कि चार हजार नदियां हैं, लगभग छोटी बड़ी सभी नदियों को मिला देंगे तो लगभग चार हजार। चलो चार हजार छोड़ दो, लेकिन आपको पता है कि भारत में सैकड़ों ऐसी नदियां हैं जिनकी लंबाई क्या है, बहुत अधिक है, लंबाई जिनकी सौ किलोमीटर से भी अधिक लंबी होगी। ऐसी ही नदियां क्या हैं, बहुत ज्यादा हैं। अब ये जो नदियां हैं, ये जो नदियां हैं, इनमें से अधिकांश नदियों का संबंध किससे है, हिमालयी क्षेत्र से। अब देखो हिमालयी क्षेत्र से क्या करती हैं, ये नदियां निकलती हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर क्या है, ग्लेशियर है, और यही ग्लेशियर क्या होता है, मेल्ट होता है। यही ग्लेशियर क्या होता है, मेल्ट होता है, तो इससे क्या होता है, जल प्राप्त होता है, और यही जल क्या करता है, वर्षा करवाता है। तो जो चौथा कारण हो गया नदियों के पॉइंट ऑफ व्यू से या भारत की भारत की जल सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से, वाटर सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो हिमालयी क्षेत्र है यह हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। अब मैं देखो आपको एक ही चीज बता रहा हूं, क्लास की क्वालिटी हम कैसे चेक करते हैं मैं आपको बता रहा हूं। अभी मैंने सिर्फ नाम लिया ग्रेट हिमालय, उसमें से ग्रेट को मैं डिफाइन कर रहा हूं। आप चार नहीं छह किताबें ले आना, चार नहीं छह किताबें ले आना और उनको एक साथ रख लेना और उन किताबों से पूछना कि भैया ग्रेट हिमालय को ग्रेट क्यों बोलते हैं, और यह प्रश्न इंटरव्यू में कई बार पूछा जा चुका है, ये मेरे कई स्टूडेंट से ये प्रश्न पूछा जा चुका है। आप उनसे पूछना कि भैया इसको ग्रेट क्यों बोलते हैं। अगर जितने फैक्ट मैं आपको बता रहा हूं, जो कॉन्सेप्ट आपको बता रहा हूं, कोई बता ले तो समझ जाना कि हाँ यहां पर कॉपी पेस्ट हो रहा है। और जब कोई ना बता पाए तो समझ लेना कि सही डायरेक्शन में हो, बस मेहनत बढ़ा दो और अपनी पर्सनालिटी, अपने सोच विचार पर क्या करो, काम करो, जिससे आप एक सुलझे हुए अधिकारी के रूप में अभी से अपने आप को तैयार कर सको। ठीक है, तो हमने देखा नदियों के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद देखिए यह जो हमारा ये जो हमारा हिमालय क्षेत्र है, इसका एक और इंपॉर्टेंस है, वह है वर्षा के लिए। वर्षा, अगर यह हिमालय क्षेत्र ना होता तो जो मानसून है, जो मानसून है उसका स्वरूप ऐसा ना होता। आज जो मानसून की वजह से भारत को वर्षा प्राप्त होती है, इसी मानसून से भारत जो अपनी कृषि कार्य कर पाता है, क्योंकि भारत को वो क्या बोला जाता है, कृषि अर्थव्यवस्था वाला देश बोला जाता है, कृषि प्रधान देश बोला जाता है। हालांकि सर्विस सेक्टर का जो योगदान है इस समय 58% हो गया है, अर्थात इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो सर्विस सेक्टर बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन देता है। बावजूद इसके अधिकांश लोग, लगभग अभी हमारी 51% जो पॉपुलेशन है, अर्थात मेजोरिटी जो पॉपुलेशन है, वह किसी न किसी तरह से कृषि कार्यों से जुड़ी हुई है। अब जब कृषि कार्यों से वह जुड़ी हुई है और इसमें कृषि कार्य का संबंध है मानसून से और मानसून का संबंध है Himalaya से, मानसून की जो हवाएं आती हैं, अगर ये Himalaya ना रहता तो यहां पर वर्षा नहीं करा पाते। यह वर्षा इस वजह से हो पाती है क्योंकि मानसून की पवनें आती हैं, Himalaya से टकराकर इसके दक्षिणी ढाल पर वर्षा करती हैं। आपने देखिए, इसको यहां पर भी समझिए थोड़ा सा, ये देखिए यहां पर अरावली है, अरावली के इधर तो वर्षा हो जाती, उत्तर की ओर हो जाती, इधर नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्योंकि अरावली क्या करता है, हवाओं की दिशा को निर्धारित करता है। अगर यहां पर हिमालय पर्वत ना होता, ये मानसून की हवाएं उत्तर की ओर बढ़ जाती। और हमारे यहां जब कोई पर्वत नहीं होगा, आपको पता है वर्षा होने के लिए क्या है, पर्वतों का होना जरूरी है। इन्हीं पर्वतों के सहारे पवनें क्या करती हैं, ऊपर की ओर चढ़ती हैं, और ऊपर जैसे जैसे ऊपर जाती हैं ठंडी होती हैं, और ठंडी होकर क्या करती हैं, वर्षा करती हैं। क्लियर? क्लियर? तो यह कृषि के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमारे लिए क्या हो गया, इंपॉर्टेंट हो गया। उसके अलावा देखिए, यह हमारा जो Himalaya है यह तापमान को कंट्रोल करता है, तापमान को कंट्रोल करता है। तो ये आपका ये पांचवी विशेषता हो गई वर्षा की, कृषि, चलो इसकी जो, और ये छठी विशेषता हो गई तापमान की।
प्रश्न आएगा तापमान को कैसे रेगुलेट करता है? आपको पता है कि हम जैसे जैसे हिमालय पर ऊपर की ओर जाएंगे, जैसे जैसे हिमालय पर ऊपर की ओर जाएंगे टेम्परेचर क्या होता है, कम होता है, और यहां पर ग्लेशियर मिलते हैं। अगर यहां पर कोई मरुस्थलीय क्षेत्र होता या मैदानी क्षेत्र होता तो यहां पर गर्मी होती, यहां पर टेम्परेचर ज्यादा होता। जैसे आप हिमालय के दक्षिण में जो उत्तर भारत का मैदानी क्षेत्र है, या दूसरे शब्दों में कहें सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्रा का जो मैदानी क्षेत्र है उसको देखिए, मैदानी क्षेत्रों में अभी टेम्परेचर कितना हो जाएगा, थोड़ा सा गर्मी बढ़ने दीजिए, 45 डिग्री 48 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो जाएगा, इतना अधिक टेम्परेचर हो जाएगा। और वहीं पर उसी समय जैसे मान लो एक डेट लेते हैं fifth June, fifth June, fifth June को आप मैदानी क्षेत्र में औसतन टेम्परेचर देख रहे हो 40 डिग्री सेल्सियस, और आप क्या करो तुरंत फ्लाइट पकड़ो और चले जाओ आप उत्तर की ओर, ले चले जाइए, ले चले जाइए, है ना, कश्मीर चले जाइए, ठीक है, या फिर हिमाचल में ही उत्तर की ओर चले जाइए, वहां पर टेम्परेचर आपको मिलेगा 20 डिग्री सेल्सियस, हो सकता है 15 डिग्री सेल्सियस भी मिले। दिन एक ही है लेकिन टेम्परेचर का क्या है, कम हो जाता है। क्यों? ठंडे क्षेत्र है, पर्वतों पर जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं टेम्परेचर क्या होता है, उसका कम होने लगता है, राइट। तो यहां पर हमने क्या बताया कि लेह क्षेत्र में टेम्परेचर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और उसके पीछे का, का कारण क्या है, तापमान। क्लियर है? तो ये टेम्परेचर को भी रेगुलेट करता है। यहां पर जो ग्लेशियर है, यहां पर जो बर्फ है, इस हिमालय की जो ऊंचाई है वो टेम्परेचर को भी रेगुलेट करती है। तो अब समझ में आया हिमालय में ग्रेट शब्द क्या बताता है? क्या हम इसको अब समझ पाए? क्या हम इसको समझ पाए कि नहीं? और देखो इसका एक सामरिक महत्व भी है, इसका हिमालय का एक सामरिक महत्व भी है। सामरिक महत्व को इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस। इसका क्या मतलब है? अगर ये हिमालयी क्षेत्र इस रूप में ना होता तो आपको क्या लगता है चाइना के साथ हमारा जो कॉन्फ्लिक्ट है अब तक तलवारें चल चुकी होती। 1962 को वॉर हुआ है, लेकिन अभी जो कंडीशन है, चाइना जिस चीज से थोड़ा सा बेचैन रहता है या कमजोर पड़ जाता है वह हिमालय। हिमालय का चूंकि हमारे तरफ का जो हिस्सा है वह हिमालय का दक्षिणी हिस्सा कहलाता है, और जो हिमालय का उत्तरी भाग है वो खड़े ढाल वाला है जो कि चाइना को रोकने का काम करता है। अगर ये हिमालय ना होता, ये मैदानी या पठारी क्षेत्र होता, तो चाइना से हमारा जो कॉन्फ्लिक्ट है वो काफी ज्यादा होता। इसलिए हिमालय का जो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, सामरिक महत्व है, वो बहुत ज्यादा है। आज जो इंडो चाइना बॉर्डर डिस्प्यूट बना है वह क्या होता, अगर मैदानी क्षेत्र रहता तो इस डिस्प्यूट बहुत बढ़ गया होता, और डिस्प्यूट बढ़ गया होता तो हमारी इकोनॉमी के लिए दिक्कत होता। आप पाकिस्तान को देख लीजिए, पाकिस्तान हमारे साथ ही आजाद होता है, लेकिन वो क्या है, भारत के खिलाफ जो है कि सिर्फ और सिर्फ साजिश में लगा रहा, युद्ध में लगा रहा। इकोनॉमी की कंडीशन देख लीजिए। म्यांमार हमारे पड़ोस में है, लोकतांत्रिक देश बना लेकिन लोकतंत्र चल नहीं पाया, देख लीजिए क्या कंडीशन, अशांति, असुरक्षा।
है ना, युद्ध, ये क्या करते हैं, देश को पीछे खींचते हैं। ठीक यही बात आप श्रीलंका के पॉइंट ऑफ व्यू से देख लीजिए। क्लियर है? तो इसका सामरिक महत्व भी समझ पाए हम लोग, ठीक है। अमित जी कहना सर इंडियन ज्योग्राफी कब तक कंप्लीट हो जाएगा? भैया अभी शुरू हुआ है, अभी शुरू हुआ, महीना लगेगा कम से कम। मैं तो समझ नहीं पाता हूं आप लोगों को, अ, कैसे आप तैयारी कर रहे हो। आप लोग, आपको सिलेबस तो पता होगा, और सिलेबस नहीं है तो देख लीजिए। केवल क्लास में आ गए, क्या कर रहे हो, IAS की तैयारी कर रहे हो, क्या सिलेबस नहीं पता, कितना पढ़ना हो नहीं पता। अरे अभी शुरू हुआ भैया, शुरू हुआ है। चलो ठीक है, तो हम लोगों ने यह समझा कि आखिर जो हम शब्द यूज करते हैं ग्रेट हिमालय, इसमें ग्रेट का क्या अर्थ है, राइट, ये हमने समझ लिया। हिमालय को तो हम समझ ही चुके हैं। अब आइए इसके विषय में मैं आपको कुछ चीजें बता दूं, यहां तक क्लियर। अब मैंने जितना आपको बताया, आप किसी भी किताब से, आप यूट्यूब से, है ना, ऑनलाइन ऑफलाइन जितने भी सोर्स हैं जहां से आप पढ़ सकते हो, जिसने 2 लाख रुपए की कोचिंग की होगी उससे कहना भैया ये जो हिमालय है ना, इसको ग्रेट हिमालय क्यों कहते हैं, इसको हम ग्रेट क्यों नहीं कह देते, दक्षिण वाले को ग्रेट क्यों नहीं कह देते, इसी को हम ग्रेट क्यों कहते हैं। और वो सभी चीजें आपको इसी रूप में बता ले जाए, तब समझ लेना कि आप 2 लाख रुपए की कोचिंग वाली क्लास फ्री में पढ़ रहे हो। और जब वो ना बता पाए तो समझ लेना कि आप उससे भी बेहतर क्लास फ्री में प्राप्त कर रहे हो। और इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, थोड़ा सा ईमानदार होना चाहिए प्लेटफॉर्म के प्रति, और सेशन को अधिक से अधिक शेयर करना चाहिए, जिससे हमारी भी जो भावनाएं हैं, हमारी भी जो मेहनत है वो सफल हो सके और हम अधिक से अधिक लोगों तक क्लास को पहुंचा सकें। आइए, तो जो महान हिमालय है ये नंगा पर्वत, इसको हम लोगों ने पहले ही बताया था, आप यहां पर देख लीजिए, ये रहा नंगा पर्वत, ठीक है। और इसी से ऐसे पश्चिम से पूर्व की ओर जाएंगे, अरुणाचल प्रदेश में हम पहुंच जाएंगे, और अरुणाचल प्रदेश में एक स्थान मिलता है नामचा बरवा। तो यहां से लेकर पश्चिम से पूर्व की ओर नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक यह लगभग 2500 किलोमीटर की लंबाई और 160 से लेकर 400 किलोमीटर की चौड़ाई में यह विस्तृत है, जिसकी औसतन ऊंचाई 6000 मीटर है, लगभग 6000 मीटर। अब सोचो, अगर आप देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया की सर्वोच्च चोटी बताइए कोई, अफ्रीका की सर्वोच्च चोटी बताइए, यूरोप की सर्वोच्च चोटी बताइए, और इनमें से बताइए इन सर्वोच्च चोटियों की ऊंचाई क्या 6000 मीटर से अधिक है क्या?
माउंट कोशिशको कहां पर? ऑस्ट्रेलिया। अफ्रीका में माउंट किलिमंजारो, यूरोप में माउंट एल्ब्रोज। क्या इन सब की ऊंचाई 6000 से अधिक है क्या? और इनकी सर्वोच्च चोटी की ऊंचाई 6000 मीटर से अधिक है, है कि नहीं, ये आपको बताना है। फिर जब आप इनकी सर्वोच्च चोटी देख लीजिए, वहीं हमारे इस हिमालय क्षेत्र की औसत ऊंचाई देखिए, औसत ऊंचाई ही 6000 मीटर है। और अगर औसत ऊंचाई 6000 मीटर है तो इसकी चोटियों की ऊंचाई क्या होगी? बहुत ज्यादा होगी। कितनी अधिक होगी आप इसको देखिए। अभी हम आपको कम से कम यहां पर 10 ऐसी चोटियां बताएंगे जिनकी ऊंचाई 8000 मीटर से अधिक है। अब इतनी ऊंची चोटियां या तो इसी हिमालय क्षेत्र में मिलेंगी या फिर आपको जो मैंने कल ट्रांस हिमालय बताया था वहां पर मिलेंगी। कोई दूसरा रेंज इसको ऊंचाई के मामले में टक्कर नहीं दे पाता और इसी के कारण क्या हो जाता है? महान हो जाता है। अच्छा, इसमें यह लिखा हुआ है कि यह जो है कि यहां से प्रारंभ होकर पूरब की ओर जाता है और इसकी इधर चौड़ाई क्या है? ज्यादा है। ठीक है, अगर आपके पास एटलस है तो यहां पर देखिए डार्क कलर ज्यादा दिखाया गया होगा, ब्राउन कलर की चौड़ाई ज्यादा दिखाई। वहीं पूरब की ओर जाएंगे तो ब्राउन कलर की जो चौड़ाई है वह कम दिखाई गई होगी। वहां पर ब्राउन कलर की जो चौड़ाई है आपको कम देखने को मिलेगी। अब पश्चिम की ओर, आवाज जा रही बच्चों? माफी चाहता हूं, आवाज जा रही कि नहीं? ठीक है, प्लीज बता दीजिए प्लीज, आवाज जा रही है? अभी एक वायर खिंच गया था, इसकी वजह से मैं पूछ रहा हूं। क्लियर? ओके, ठीक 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 ठीक। हाँ, तो आप अगर पश्चिम की ओर देखेंगे तो इसकी चौड़ाई क्या है? अधिक है, और पूरब की ओर चौड़ाई क्या है? आपको कम देखने को मिले। तो यही चीज लिखा है कि इसकी जो चौड़ाई है पूरब की ओर 160 और पश्चिम की ओर देखेंगे तो लगभग 400 किलोमीटर देखने को मिलेगी। इसकी जो औसतन ऊंचाई है 6000 मीटर, ये आपसे पूछ लिया जाए तो इस सिंपल फैक्ट है। लेकिन इसमें जो आपसे पूछा जा सकता है कि जो 6000 औसतन ऊंचाई है, 6000 मीटर औसतन जो ऊंचाई है, ये इसके किस भाग में प्राप्त होती है, किस भाग की वजह से, किस भाग की वजह से या किस भाग के कारण इसकी औसतन ऊंचाई इतनी ज्यादा हो जाती है। तो आप कहिएगा जो हिमालय का मध्यवर्ती भाग है, जो मध्यवर्ती अर्थात जो बीच का भाग है, जो मध्यवर्ती भाग है, वहां पर जो कुछ चोटियां हैं जिनका नाम यहां पर लिखा हुआ है, अभी मैं बताऊंगा, उन उनकी औसतन ऊंचाई बहुत ज्यादा है। इसी के कारण जब हम पूरब की ओर आते हैं तो पूरब की ओर इतनी ऊंची चोटियां नहीं मिलती हैं, बावजूद इसके ये 6000 मीटर की औसतन ऊंचाई प्राप्त कर लेता है। वो आपसे पूछ सकते हैं कि भैया पूर्वोत्तर भारत की हिमालय की चोटियों को बताइए, आप दो चार पांच का नाम बताएंगे, उसकी ऊंचाई भी पूछ सकते हैं। तो आप जब ऊंचाई बताएंगे तो आपको पता चलेगा वहां पर ज्यादा ऊंची ऊंची चोटियां तो है नहीं, अर्थात ऐसी चोटियां नहीं हैं जिनकी ऊंचाई आपको 7000 मीटर, 8000 मीटर या 6000 मीटर से भी ऊपर हो। फिर कहेंगे भैया औसतन ऊंचाई इसकी कैसे इतनी हो गई, तो आप बताइएगा कि भैया इसकी औसतन ऊंचाई इस वजह से ज़्यादा हो जाती है क्योंकि जो मध्यवर्ती भाग है यह यहाँ पर बहुत से ऐसी चोटियां हैं जिनकी ऊंचाई 8000 मीटर से भी अधिक है, 8500 मीटर से भी अधिक चोटियां हमें मिलेंगे, अभी मैं उसको दिखाऊंगा। अब प्रश्न यह आएगा कि जो मध्यवर्ती भाग है इसी की सर्वाधिक ऊंचाई क्यों है, आप खुद समझिए। अभी मैंने एक वीडियो देखा था, एक वीडियो देखा था, आ, वो वीडियो क्या होता है कि उसमें एक ऐसा आ, एक ऐसा बोर्ड होता है, ठीक है, आ, एक ऐसा बोर्ड होता है और पता नहीं किस चीज़ का बना होता है, लोग ऐसे जाते हैं और ऐसे उससे चिपक जाते हैं और फिर हट जाते हैं, है ना, तो उनका उनका पूरा शरीर बन जाता है उस पर, आपने देखा होगा, देखा होगा। तो हाथ इसी तरह से बनता है, पूरा शरीर, क्यों? पूरे शरीर का जो दबाव है, आपने देखिए उसको ध्यान से देखिएगा, पूरे शरीर का जो दबाव है वो मध्यवर्ती भाग में ज्यादा लगता है, तो शरीर अंदर की ओर और हाथ ऐसे। ठीक इसी तरह से आप कोई सामने कोई चीज हो उस पर ऐसे दबाव डालिए तो दबाव कहां पर लगेगा, मध्यवर्ती भाग में आपकी एनर्जी सबसे ज्यादा लगेगी, है ना। कोई चीज ऐसे, कोई ऐसे चीज करेंगे ना तो रोकना कठिन होगा, लेकिन कोई चीज जब आप पूरे सेंटर के माध्यम से इस तरह से जब दबाव डालेंगे, जब आप इस तरह से दबाव डालेंगे तो जो मिडिल पार्ट होगा, जो सेंटर का पार्ट होगा, वहां पर आपकी एनर्जी क्या होगी, सबसे ज्यादा होगी, और वहां पर जो माउंटेन का फॉर्मेशन होगा वो सबसे ऊंचा होगा। तो हिमालय का भी जो विस्तार आप देखेंगे इसी तरह से, वह चूंकि पश्चिम से पूरब है और इस तरह से धक्का लगा, उसके वजह से क्या हुआ, हिमालय ऊपर उठा, लेकिन बीच वाले भाग में एनर्जी का क्या रहा होगा, लेवल ज्यादा रहा होगा, तभी तो बीच वाला भाग क्या हुआ, ऊपर की ओर उठ गया। क्लियर? क्लियर हो गया यहां पर। एक स्टूडेंट पूछे ना सर कि मेरा 2026 में मेरा पहला अटेम्प्ट है, 2026 में नहीं 2030 में भी दोगे तब भी यही क्लास आपको पढ़नी पड़ेगी और यही पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। क्लियर हो गया यहां तक क्लियर? सेशन को शेयर नहीं कर रहे हैं क्या आप लोग? सेशन को लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं क्या? कर लो बच्चे, यहां तक क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, महान हिमालय का जो आंतरिक भाग है वह कायांतरित व अवसादी शैलों से निर्मित। अब इसमें क्या लिखा हुआ है देखिए, हमने कहा था कि जो हिमालय है यहां पर पहले क्या था, अवसाद था, अर्थात सेडिमेंट था। यह अवसाद कहां से आया होगा, एक सागर की वजह से, तेथिस सागर, एक सागर की वजह से। तेथिस सागर था, एक छिछला भाग था। तेथिस सागर में क्या हुआ, जो सेडिमेंट अवसाद है एकत्रित होता रहा और इसी अवसाद पर क्या पड़ा, दबाव पड़ा, इसी पर दबाव पड़ा। और जब सेडिमेंट पर दबाव पड़ेगा तो मैं बार बार एग्जांपल देता हूं, सूजी का हलवा, सूजी के हलवा को क्या कीजिए, दाबिए, दाबेंगे तो ऊपर वाला भाग क्या करेगा, ऊपर की ओर उठ जाएगा। तो यहां पर अवसाद पर दबाव पड़ने के कारण हिमालय बना। अब देखो, अवसाद पर दबाव पड़ने के कारण जब हिमालय बना है तो इसकी चट्टानें क्या होंगी, अवसादी होनी चाहिए, है कि नहीं। चट्टानें कौन सी होनी चाहिए, अवसादी। तीन प्रकार की चट्टानें आपने सुना होगा, आगे मैं अभी वर्ल्ड ज्योग्राफी में पढ़ाऊंगा कौन कौन सी चट्टानें होती हैं। अवसादी, कायांतरित, है ना, कायांतरित या रूपांतरित चट्टानें कह लीजिए, और आग्नेय चट्टानें। आग्नेय चट्टानें लावा से बनती हैं, अवसादी चट्टानें अवसाद से बनती हैं, और कायांतरित जो ये अवसादी चट्टान है और आग्नेय चट्टान, अवसादी और आग्नेय चट्टानों का जब रूपांतरण हो जाता है, उसके स्वरूप में परिवर्तन आ जाता है, तो उससे क्या होता है, रूपांतरित चट्टानें बनती हैं। अब देखो यहां पर होनी चाहिए अवसादी चट्टानें, लेकिन यहां पर लिखा है महान हिमालय का जो आंतरिक भाग है वह कायांतरित चट्टानों से बना है। इसका मतलब क्या है, कायांतरित और, और आंतरिक भाग का मतलब क्या है, आप खुद समझो कि इस तरह से कोई पर्वत बना, ठीक है, इस तरह से कोई पर्वत बना, और जब इस तरह से पर्वत बना है मान लो, तो यह पर्वत क्या है, चट्टान का बना हुआ है, कठोर भाग है, और जो कठोर भाग है इसमें क्या होगा, भार होगा कि नहीं, बिल्कुल होगा। यहां पर हम खड़े हैं, हम लोग पर्वत के ऊपर जाते हैं, ठीक, हम यहां पर खड़े हैं तो हमारे ऊपर केवल वायुमंडल का दबाव रहता है। लेकिन भैया यहां पर जो चट्टानें होंगी उसके ऊपर क्या होगा, इन चट्टानों का दबाव। जैसे आप जो है कि आपके ऊपर कहीं आप जा रहे हो, आ रहे हो, या अभी पढ़ाई कर रहे हो, आपके पिताजी या माताजी एक बड़ा सा जो है कि बोरे में मिट्टी भरकर आपके खोपड़ी पर रख दें, आप क्या करोगे, दब जाओगे, कहोगे ये क्या हुआ, इतना भार पड़ रहा है, हमारे समझ में क्लास कैसे आएगी। चलो आपके ऊपर एक बोरी मिट्टी का भार इतना रहा। अब ये समझो कि यह जो भाग है इसके ऊपर इस पूरी चट्टान का दबाव, और जो चट्टानें यहां पर होंगी इन पर क्या पड़ रहा होगा, इन पर इस सभी चट्टानों का दबाव पड़ रहा होगा, सभी चट्टानों का दबाव पड़ रहा होगा। और जब सभी का दबाव इस पर पड़ेगा, ये चट्टान क्या हो जाएगी, चट्टान क्या हो जाएगी? कठोर हो जाएगी। जैसे आप देखो लोहा है, स्टील है, एल्यूमिनियम है, तांबा है, ऐसे ढेर लगा हुआ है, उस पर जो है कि पचास हजार क्विंटल का एक जो है कि ऐसा भारी सी चीज रख दो या किसी चीज से उसको दबा दो, क्या होगा? वो जो बड़ा सा ढेर था वो सिकुड़ कर क्या हो जाएगा? छोटे भागों में सिमट जाएगा। सिमट जाएगा कि नहीं? ठीक इसी तरह से यह जो भाग है, यह जो भाग, चूंकि ऊपर से दबाव क्या पड़ता है? ज्यादा पड़ता है, ऊपर की, ऊपर से क्या होता है? दबाव ज्यादा पड़ता है। और जब ऊपर से किसी चट्टान पर दबाव पड़ेगा वह क्या हो जाएगा? कठोर हो जाएगा, कठोर हो जाएगा और उसका घनत्व तो क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। और कठोर और हुआ, वह मजबूत हो गया, कठोर हो गया, सिर्फ इतना नहीं होता, इसके साथ साथ एक चीज और होगी, और वह यह चीज होगी कि भैया नीचे की ओर है। और आपको मैंने बताया था वर्ल्ड ज्योग्राफी की क्लास में, हम जैसे जैसे पृथ्वी में नीचे की ओर जाते हैं, जैसे जैसे हम पृथ्वी में गहराई की ओर जाते हैं, तापमान क्या होता है? बढ़ता है। तापमान क्या होता है? बढ़ता है। और तापमान जब बढ़ेगा तो उस तापमान का प्रभाव इस पर भी पड़ेगा। अब यहां पर टेम्परेचर और प्रेशर ज्यादा है, तो टेम्परेचर और प्रेशर से ये जो आंतरिक भाग की अवसादी चट्टानें हैं ये क्या हो जाएंगे? ये कायांतरित चट्टानों में कन्वर्ट हो जाएंगे। यह कायांतरित चट्टानों में कन्वर्ट हो जाएंगे। हो जाएंगे कि नहीं? क्लियर? क्लियर है यहां तक? क्लियर? सब लोग बताइए। तो अगर आपसे कोई पूछ ले, आप देख रहे हो एक एक शब्द कैसे मैं क्लियर कर रहा हूं, बाकी जगहों पर क्या होता है, आई लाइन और पढ़ के निकल गए। लेकिन हां ये बात है, मैंने ये नोट किया है कि वहां पर भीड़ ज्यादा होती है। पता क्यों भीड़ ज्यादा होती है? क्योंकि बच्चा दिमाग पर जोर नहीं डालना चाहता। उसको बता दिया गया है कि क्लास देखोगे तो IAS बन जाओगे। उसको ये नहीं पता है कि क्लास तो लाखों लोग देख रहे हैं, सेलेक्ट तो क्या होगा, वही होगा जो अंदर से IAS बनेगा, जो समझेगा चीजों को। क्लियर? तो अगर कोई आपसे कोई पूछ ले अब ये क्यों कायांतरित रूपांतरित, तो बता ले जाएंगे ना। सेशन को शेयर करते रहिए बच्चों। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं।
महान हिमालय में विश्व की 10 सबसे ऊंची चोटियां हिमालय के अंतर्गत ही आती हैं। अच्छा, अब क्या कीजिए, सब लोग एटलस निकालिए। अब सब लोग एटलस निकालिए, सब लोग। कुछ लोग कहेंगे सर एटलस क्या होता है, तो मैपिंग की एक किताब आती है एटलस, जिसमें आपके पास जो मैप होगा ना, देखा होगा ना, अपने देश का मैप देखा होगा, वर्ल्ड का देखा होगा ना, ऐसी ही मैप की एक किताब आती है जिसमें सिर्फ मैप मैप होता है, उसको बोलते हैं एटलस। तो अगर एटलस नहीं है तो आज ही पहला काम क्या करना है, क्लास के बाद क्लास छूटते ही जैसी अवस्था में बैठे हो आप क्या करना, आपका मुंह उस दिशा में होना चाहिए जहां पर किताब की दुकान है, और तुरंत जाना, क्या कीजिएगा, एटलस लेकर आइएगा। बिना एटलस, बिना सिलेबस की जानकारी की पढ़ाई, मतलब ये समझ लो जैसे युद्ध युद्ध मैदान में आप बिना तैयारी किए उतर जाओ, ऐसी कंडीशन है, तो मत कीजिएगा ऐसा। अब आइए, अब हम यहां पर चोटियों को देखते हैं। इनसे आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं, पश्चिम से पूरब की ओर पूछा जाएगा, इनसे पश्चिम से पूरब की ओर क्रम पूछा जाएगा, पूरब से पश्चिम की ओर क्रम पूछा जाएगा, और किसकी कितनी ऊंचाई है, अवरोही और आरोही क्रम, अर्थात बढ़ते हुए हाइट का क्रम क्या है और घटते हुए हाइट में कौन-कौन सी चोटियां हैं, ये आपसे पूछा जाएगा। तो इन्हीं को हमें देखना है। अब इनको देखने के लिए आप, अगर आपके पास एटलस है तो जरूर आप उस पर टिक लगाइए, उस पर हाईलाइट कीजिए, नहीं है यहां पर ध्यान से देखें। तो सबसे पहले हम कश्मीर वाले क्षेत्र में आएंगे, और कश्मीर वाले जब क्षेत्र में आएंगे तो यहां पर हमें एक पर्वत मिलेगा जिसका नाम है नंगा पर्वत। ठीक, नंगा पर्वत। अच्छा, एक चीज और, यहां पर हमें चूंकि 10,000 मीटर से अधिक ऊंची, सॉरी 8,000 मीटर से अधिक ऊंची चोटियों को देखना है, तो यहां पर हमें वैसे 10 ही चोटियों को देखना था, लेकिन हम सभी उन चोटियों को देख लेते हैं जिनकी ऊंचाई 10,000 से अधिक है। तो इसमें क्या होगा, कुछ हम ट्रांस हिमालय की चोटियों जैसे केटू को भी हम देख लेते हैं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले आप देखिए नंगा पर्वत, और नंगा पर्वत की जो ऊंचाई आपके एटलस में लिखी होगी 8125 मीटर, 8125 मीटर। फिर थोड़ा सा पूरब की ओर आएंगे, केटू हमें मिल जाएगा जो हमारे देश की सर्वोच्च चोटी है, उसकी ऊंचाई 8611 मीटर। फिर उसके बाद थोड़ा और पूरब बढ़ेंगे, ब्रॉड पीक मिलेगा, और ब्रॉड पीक की जो ऊंचाई है 8047 मीटर। फिर उसके बाद आगे की ओर बढ़ेंगे तो सबसे पहले मिलेगा गेसरब्रम 2, ध्यान दीजिएगा 8035 मीटर। फिर मिलेगा गेसरब्रम 1, इसकी ऊंचाई क्या है, इससे ज्यादा है 8068 मीटर। अब देखिए 1 2 3 4 5, 5 तो हमने इसी क्षेत्र में देख लिए, कश्मीर वाले क्षेत्र में, कश्मीर और लद्दाख वाले क्षेत्र में हमने देख लीजिए 5। अब थोड़ा सा पूरब की ओर बढ़े, पूरब की ओर आइए, तो पूरब की ओर आएंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं लिखा हुआ नेपाल, ठीक है। तो इंडो इंडिया और नेपाल का जो बॉर्डर वाला क्षेत्र है ना, उसको हमें देखना है। यहां पर देखेंगे तो आपको मिलेगा धौलागिरी 8167 मीटर, फिर उसके बाद मिलेगा आपको अन्नपूर्णा 8000 से अधिक ऊंचाई, फिर मिलेगा मंशालू, फिर मिलेगा शाश जो है कि शीशा पंगमा, फिर मिलेगा छोयू, और फिर मिलेगा आपको एवरेस्ट, और फिर मिलेगा लोशे, फिर मिलेगा मकालू, फिर मिलेगा कंचनजुंगा। आप देखो यहां पर आप देखेंगे तीन पर्वत, दो पांच पर्वत और चार नौ पर्वत, नौ ये हो गए। अच्छा, यहां पर हमने नंगा पर्वत, जैसे अभी हमने ग्रेट हिमालय की जब बात की, ग्रेट हिमालय की बात की तो हमने कहा क्या, क्या कहा, ग्रेट हिमालय नंगा पर्वत से लेकर नामचा बरवा तक है, इसको भी जोड़ दो, दस हो गए। ग्रेटर हिमालय में दस हो गए कि नहीं, और दसों की ऊंचाई क्या है, आठ हजार मीटर से अधिक है कि नहीं, सब लोग बताइए, ठीक है, सब लोग बताइए, सब लोग बताइए। पीडीएफ मिलेगी क्या? नोट्स बनाइए, काम आएगा जीवन भर के लिए। सेलेक्ट होना है तो नोट्स का सहारा लीजिए, और सिर्फ अगर पीडीएफ के लिए आए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram है, वहीं पर सिर्फ पीडीएफ जाली जाती है, तो जो पीडीएफ मिलेगी सिर्फ वहीं पर मिलेगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो Telegram है, ज्वाइन कर लीजिए। हो गया भैया, हो गया पीडीएफ भैया, पीडीएफ वाले भैया मैसेज का रिप्लाई हो गया, रहने दीजिए ना, ठीक है। अच्छा, वो कुछ देर का, कुछ देर मतलब एक बार ऐसा कॉपी पेस्ट कर लेते हैं फिर करते रहते हैं क्या? अच्छा, लोग पूछे सर मेरा अटेम्प्ट 2026 में, भैया सो जाते हो क्या पूछ के, प्रश्न पूछ के सो जाते हो? कुछ देर पहले ही अभी मैंने रिप्लाई दिया, तो कान में अगर कुछ लगा हो तो उसको निकाल लीजिए। अभी मैंने इस पर आपके 2026 30 सब बात की, अभी बताया मैंने, फिर से कह रहा हूं 26 नहीं 2030 में दोगे, यही क्लास यही टॉपिक आपको देखना होगा, ठीक है। इसीलिए देखो कमेंट ना, कमेंट हम लोग इसीलिए नहीं देखते हैं क्योंकि उसमें हमें देखकर फिर पता क्या चलता है कि भैया कुछ लोग सिर्फ कमेंट करते हैं, वो सुनते उनते नहीं है, वो उनके उन्होंने टाइप कर लिया कुछ उसी करेंगे। आइए टॉपिक पर आइए, ठीक है। तो हमने कहा कि ये जो महान हिमालयी क्षेत्र है यहाँ पर 8000 मीटर से अधिक ऊंची चोटियां हमें काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे। 10 चोटियों को हमने दिखाया, लेकिन अगर हम में हमसे पूछ लिया जाए 8000 मीटर से अधिक ऊंची चोटियों की संख्या कितनी है, तो इनकी संख्या आपको यहां पर कितनी मिली, 14। 5 यहां पर देख लीजिए, 9 इधर देख लीजिए, कितनी हो गई टोटल जो चोटियों की संख्या है वह है आपकी 14। अब आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है कि जो एवरेस्ट है, माउंट एवरेस्ट है यह किन दो चोटियों के मध्य में है? तो देखो एवरेस्ट के अगर आप पश्चिम की ओर देखोगे तो आपको छोयू मिलेगा, और अगर आप क्या करोगे पूरब की ओर देखोगे तो लोत्से मिलेगा। तो आपसे प्रश्न पूछा जाएगा माउंट एवरेस्ट किन दो ऊंची चोटियों के मध्य में, और इसमें से कोई भी वो नाम दो ले लेगा और आपको क्या करेगा, ऑप्शन दे देगा, लेकिन आपको छोयू और लोत्से पर क्या है डटे रहना है। तो छोयू और लोत्से। अच्छा, ये आपसे एक तरह और करेगा, एक आपको और कंफ्यूज करेगा। माउंट एवरेस्ट जो कि हिमालय की सर्वोच्च चोटी है, ध्यान देना, वह छोयू के पूरब में है, लोत्से के, या फिर वो कहेगा छोयू के पूरब में, तो कहना ठीक है, वह कहेगा लोत्से के पूरब में और छोयू के पश्चिम में, कहना ना, पूरब पश्चिम देख लेना, ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। अब एक चीज और यहां पर प्रश्न आता है कि सर माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है, कुछ स्रोतों में बताया जा रहा है कि इसकी ऊंचाई 8850 मीटर हो गई है, इसकी जो ऊंचाई है वो बढ़ गई है, ठीक है। कुछ स्रोतों में कहा जाता है कि इसकी जो ऊंचाई है वो बढ़ गई। प्रश्न आएगा कि एवरेस्ट की ऊंचाई क्यों बढ़ रही है, और इस सत्य बात है कि ऊंचाई बढ़ रही है। अभी कुछ समय पहले चाइना ने क्या किया था, इसकी ऊंचाई को मापने का प्रयास किया था और ऊंचाई को मापा तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये जो 8848 मीटर है यह अंग्रेजों के द्वारा जब हमारे यहाँ पर ब्रिटिश काल था उस समय मापी गई ऊंचाई है, अब इसकी ऊंचाई बढ़ चुकी है और कितनी बढ़ चुकी है, लगभग 8850 मीटर वो बताते हैं। प्रश्न आएगा कि इसकी ऊंचाई क्यों बढ़ रही है। देखिए इसके पीछे का कारण है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। मैंने आपको बोला था यह हमारी प्लेट क्या कर रही थी, उत्तर की ओर बढ़ रही थी, सामने से एक प्लेट मिली यूरेशियन प्लेट, दोनों टकराए। अब देखो एक चीज समझो कि जब हमारी इंडियन प्लेट नीचे की ओर जाएगी तो ये क्या होगी, नीचे की ओर जब कोई प्लेट जाती है तो अधिक टेम्परेचर के कारण क्या होती है, पिघलती है, गलती है। अब ये जो पिघला हुआ भाग है, ये जो मैग्मा है, ये क्या करेगा, ऊपर आने की प्रयास करेगा। ऊपर अगर नहीं आ पाएगा फिर भी जड़ों तक झटका मारेगा और जड़ के नीचे क्या होगा, वह ठंडा होता रहेगा। जैसे मान लो यहां पर कोई चीज ऐसे रखी हुई है, ऐसे कोई चीज है, अब यहां से कोई चीज लिक्विड आए, इसको धक्का मारे ऊपर करने के लिए, लेकिन इसके पास इतनी एनर्जी नहीं है कि यह उसको तोड़कर बाहर आ सके, तो यहां पर आएगा, टकराएगा, ठंडा होगा, आएगा, टकराएगा, ठंडा होगा, ठीक है, ठीक है, ऐसे क्या होगा, ठंडा होगा। अब जब इस तरह से क्या होगा, ठंडा होगा, तो रूट, जब किसी पर्वत के रूट्स में मैग्मा ठंडा होता रहता है तो वह पर्वत क्या होगा, धीरे धीरे ऊंचा उठता चला जाएगा। तो वही चीज यहां पर आपको देखने को मिलती है। यह क्या करता है, हिमालय की ऊंचाई को बढ़ाने का कारण बनता है।
जैसे मान लो कोई भी चीज आपके सामने रखी हो, उसके नीचे से कोई चीज आती रहे और धीरे धीरे वहीं पर ठंडी होती रहे, तो अपने आप क्या होगा, ऊपर उठना चालू कर देगा। तो गलता हुआ मैग्मा क्या करता है, इसकी रूट्स में आता है और इसकी ऊंचाई को बढ़ाने का प्रयास करता है। दूसरा, दो प्लेटें जब क्या होंगे, करीब आई थी, तो इसी के बीच का जो मैग्मा है, इसके बीच का जो मैग्मा है उस सॉरी इसके बीच का जो अवसाद था उस पर दबाव पड़ा, और चूंकि दबाव अभी भी पड़ रहा है तो कोई चीज जो अभी इतना विस्तार रखती है उस पर जब दबाव पड़ेगा, ऐसे दबाव पड़ता जाएगा तो क्या होगा, उसी अनुपात में ऊपर उठता चला जाएगा, उसी अनुपात में ऊपर उठता चला जाएगा। ठीक है, क्लियर क्लियर हो गया यहां पर। सेशन को लाइक और शेयर करते रहना बच्चों, है ना। तो चले, हमने देखा कि महान हिमालय में विश्व की 10 सबसे ऊंची चोटियां हैं, इनकी ऊंचाई हमने यहां पर लिख दिया, ठीक है। अच्छा, उसके बाद इस श्रेणी में अनेक दर्रे भी पाए जाते हैं। हालांकि हम दर्रों को अलग से देखेंगे। हिमालय जब हम पूरे हिमालय क्षेत्र को, अर्थात अभी तो हम लोगों ने ट्रांस को देखा है, ग्रेटर को देखा है, फिर मिडिल को देखेंगे, शिवालिक को देखेंगे, जब चारों हो जाएंगे फिर हम दर्रों को देखेंगे, और एक पूरा पश्चिम से पूरब, पूरब से पश्चिम, है ना, हम एक एक करके दर्रों को देख लेंगे। लेकिन हाँ, कोई भी जो पर्वत है उसमें दर्रों का मिलना काफी इंपॉर्टेंट। सोचिए कि इस तरह से रेंज बनी हुई है, और इस तरह से अगर रेंज बनी हुई है और इनमें अगर दर्रे ना होते तो हम एक रेंज से दूसरे रेंज में कैसे जाते। दर्रे क्या होते हैं? पर्वत का वह निम्न भाग जिससे होकर आप गुजर सकते हैं। जैसे आप उसको रास्ता कह सकते हैं कि दो पर्वतों का वह घाटीनुमा भाग या दो ऊंचे उठे हुए पर्वतों के बीच का वह संकीर्ण भाग जिससे होकर हम आवागमन कर सकते हैं, वह होते हैं दर्रे। जैसे आपको पता है कि चीन से हमारा व्यापार लंबे समय से होता है, तो ये जो चीन से व्यापार होता था पहले समुद्र के रास्ते से होता नहीं होगा, इन दर्रों के माध्यम से ही होता होगा। तो यही चीज है, इसमें कई दर्रे भी पाए जाते हैं। अच्छा, जब दर्रे यहां पर पाए जाएंगे तो उनसे होकर आवागमन होगा, और ये दर्रे क्या करते हैं, हमारी सभी हिमालय क्षेत्र में कनेक्टिविटी को बढ़ाते हैं। अगला, ठीक है, चलिए इन दर्रों का हम आगे आपको बताएंगे कौन कौन से दर्रे कहां पर हैं, इनको हम अभी रटेंगे नहीं, ठीक है। अच्छा, ये जो दर्रे हैं, चलिए अच्छा यहां पर देख लीजिए, बस नाम समझ लीजिए। जैसे कश्मीर वाले क्षेत्र में, कश्मीर और लद्दाख वाला जो क्षेत्र है वहां पर जाएंगे तो हमें दो दर्रे मिल देखने को मिलेंगे, ठीक है, वह है बुर्जिल और जोजिला। इसको बस अभी नाम सुन लीजिए क्योंकि मैं आगे चलकर इसी तरह से मैप में दिखाऊंगा। ये रहा भैया दर्रा, इधर किस कौन सा स्थान, इधर किस कौन सा स्थान, है ना। अभी हम दर्रों को चूंकि एक करेंगे तो हमारा यहाँ पर फ्लो जो है ब्रेक होगा। अभी हमें हिमालय क्षेत्र करना है, ठीक है।
हिमाचल में हम देखेंगे तो बारालाचाला दर्रा मिलेगा, शिपकिला दर्रा मिलेगा। उत्तराखंड में देखेंगे तो लीपू लेक मिलेगा, थांगला मिलेगा, नीति मिलेगा। सिक्किम में जाएंगे तो नाथुला और जेलेपला मिलेगा, ठीक है। और तो ये हमारे दर्रे हैं जिनको हम अलग से देखने हैं। बृहद हिमालय की घाटियों में भोटिया जनजाति पाई जाती है। यहां से फिर से वही समझने वाली चीज है। अब देखिए हिमालयी क्षेत्र है। अब हिमालयी क्षेत्र है तो वहां पर कृषि कार्य तो हो नहीं सकता। जिस तरह से मैदानी क्षेत्रों में कृषि कार्य होता है उस तरह पर्वतीय भाग में तो हो नहीं सकता। ऊबड़ खाबड़ भाग है, ढाल अधिक है, थोड़ा सा भी जल जाएगा वह जल क्या होगा, फ्लो कर जाएगा। जो मैदानी क्षेत्र रहता है वहां पर कृषि कार्य क्या होता है, संभव होता है, ठीक है, वहां पर संभव होता है। तो यहाँ पर कुछ जनजातियां रहती हैं। ये जनजातियां क्या करती हैं, अब तो इन्होंने स्थायी आवास बना लिया है, अदरवाइज ये मौसमी प्रवास करती हैं। प्रवास का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। तो ये, ये लोग पशु पालते हैं और पशु पाल के क्या करते हैं कि जब ठंडी का समय होता है तो नीचे की ओर आ जाते हैं, गर्मी का समय होता है तो घास के लिए ऊपर की ओर चले जाते हैं। तो इसी तरह से हिमालय क्षेत्र में एक भोटिया जनजाति पाई जाती है। अभी भोटिया जनजाति चर्चा में बनी हुई थी और ये क्यों भोटिया जनजाति चर्चा में बनी हुई थी ये आपको बताना है। बहुत बड़ा डिसीजन इनके संदर्भ में अभी आया है, केंद्र सरकार ने एक निर्णय लिया। तो कमेंट में बताइएगा कि हाल के समय में भोटिया जनजाति चर्चा में क्यों बने हुए थे। अब देखो जो हमने ग्रेट हिमालय देखा, वो ग्रेट हिमालय अब क्या होगा, मिडिल हिमालय से अलग होगा। जैसे हम लोगों ने देखा trans Himalaya middle trans Himalaya greater Himalaya से अलग होता है, ठीक इसी तरह से जो ग्रेटर हिमालय है वो भी जब क्या होगा, मिडिल हिमालय से अलग होगा, तो उसके बीच में कोई घाटी, कोई जोन होगा, कोई एरिया होगा। जैसे मैं कहता हूं ये एक कमरा है, इसके बगल में दूसरा कमरा है, इसका मतलब बीच में कोई दीवार होगी जो दोनों को अलग कर रही होगी। ठीक इसी तरह से हम जो ग्रेटर हिमालय को देख रहे हैं तो ग्रेटर हिमालय से जब दक्षिण की ओर आएंगे या ग्रेटर हिमालय से जब हम दक्षिणी ढाल पर नीचे उतरेंगे तो कुछ दूर चलकर फिर क्या होगा, मिडिल हिमालय चालू होगा। तो इन दोनों ग्रेटर और मिडिल हिमालय के बीच में एक ट्रांजिशन जोन है, एक ट्रांजिशन एरिया है जिसका नाम है main central thrust, main central thrust. तो आपसे पूछा जा सकता है कि मेन सेंट जो ग्रेटर हिमालय है और मिडिल हिमालय है इसको कौन अलग करता है, तो बताइएगा मेन सेंट्रल थ्रस्ट क्या करता है, इसको अलग करता है, ठीक है।
ठीक है, ये मेन सेंट्रल थ्रस्ट क्या करता है, इसको अलग करता है। अब देखिए, हमने जो ग्रेटर Himalaya देखा, हमने ये जो महान Himalaya देखा, इस महान Himalaya में कुछ चीजों को अभी हमें और देखना है। ये रहा ग्रेटर Himalaya. अब जो महान Himalaya, इसके लिए ना मैं एक ऐसा करता हूं, स्लाइड यूज कर लेता हूं, ठीक है, हम यहां पर आ जाते हैं, ठीक है। हमने देखा महान Himalaya, इस महान Himalaya से जो आपसे और प्रश्न, ये तो हमने कुछ फैक्चुअल इंफॉर्मेशन आपको दिया, लेकिन इससे काम चलेगा नहीं पूरा। महान Himalaya जो हमने देखा, इसका हमें ग्लेशियर देखना है, ग्लेशियर देखना है। इस महान Himalaya की हमें वनस्पति देखना है। इस महान Himalaya का हमें वर्षा के पैटर्न को समझना होगा। इस महान Himalaya में, इस महान Himalaya में जो घास क्षेत्र मिलते हैं उनको हमें देखना होगा। और ये जो महान Himalaya है इसकी जैव विविधता को भी हमें देखना है। तब जाकर हमारी जो जर्नी है Himalaya के संदर्भ में वो कंप्लीट होगी। सबसे पहले ग्लेशियर देखिए, ये रहा हमारा Himalaya, ठीक है, इस तरह से हमें Himalaya मिलेगा। इसको थोड़ा सा और उत्तर की ओर कर लीजिए और इसको कहिए ये हमारा एक चोटी है नंगा पर्वत, यहां पर है आपका नामचा बरवा, ये आपका है नामचा बरवा, ठीक, ये है आपका नामचा, और इस तरह से ग्रेट Himalaya फैला हुआ। तो इसमें अगर हम ग्लेशियर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमें पता चलेगा कि जो Himalaya का पश्चिमी भाग है, जो Himalaya का पश्चिमी भाग है, समझिएगा, यहां पर ग्लेशियर अधिक है, अधिक ग्लेशियर पाए जाएंगे। अब प्रश्न आएगा कि अधिक ग्लेशियर यहां पर क्यों पाए जाएंगे? यह जो पश्चिमी Himalaya है यहां पर ग्लेशियर अधिक और बड़ी संख्या में, बड़ी लंबाई में क्यों पाए जाएंगे? इसके पीछे का कारण यह है कि मैंने आपको बताया था कल, ये मान लो पृथ्वी और यह है इक्वेटर, इक्वेटर से जैसे जैसे हम पोल की ओर जाएंगे टेम्परेचर क्या होगा, कम होगा, और जितना ही इक्वेटर के करीब में आएंगे टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा होगा। अब इस चीज को देखिए, ये हिमालय, यह Himalaya का जो पश्चिमी भाग है यह पूर्वी Himalaya की तुलना में क्या है, उच्च अक्षांश पर है, उच्च अक्षांश पर। और उच्च अक्षांश पर होने के कारण यहां का जो तापमान है, यहां का जो तापमान है कम हो जाता है, ठीक है। पहला कारण तो यह है उच्च अक्षांश पर। दूसरा, यहां पर हम देखेंगे तो यहां पर तापमान जो है वो काफी कम होता है, क्योंकि ऊंचाई भी यहां पर अधिक है, यहां पर ऊंचाई भी अधिक है। अब आप प्रश्न करोगे कि सर ऊंचाई तो आपने बताया मध्यवर्ती भाग में अधिक है, बिल्कुल सत्य बात है, लेकिन इसकी तुलना में हम पूर्वी और पश्चिमी हिमालय की जब तुलना करेंगे तो यहां पर इसकी तुलना में इसकी ऊंचाई क्या है, ज्यादा है। दूसरा, यहां की चौड़ाई भी क्या है, ज्यादा है, और ऊंचाई चौड़ाई ज्यादा होने के कारण, टेम्परेचर कम होने के कारण ग्लेशियर के विकास के लिए आइडियल कंडीशन हो जाती है। एक कारण और है, यह जो भाग है यह सागर से दूर है। ये क्या है, सागर से दूर है। अब देखो ये वाला जो भाग है बंगाल की खाड़ी के पास में। अब कोई भी भाग जो सागर के समीप होता है वहां पर क्या होता है, सागर का प्रभाव होता है, और सागर का जो टेम्परेचर है वह आसानी से कम और ज्यादा नहीं होता। सागर की विशेषता होती है एक जैसा टेम्परेचर बनाए रखने की, एक जैसा टेम्परेचर बनाए, तो सागर क्या का प्रभाव इस पर ज्यादा होता है, इसलिए यहां का टेम्परेचर बहुत ज्यादा डाउन नहीं हो पाता, और इसके कारण यहां पर क्या होगा, टेम्परेचर जब डाउन नहीं हो पाएगा तो ग्लेशियर नहीं बन पाएगा। तो ये सागर से दूर है, और सागर से दूर होने के कारण स्थलीय प्रभाव क्या होगा, ज्यादा होगा। अब देखो स्थलीय प्रभाव ज्यादा होने का क्या मतलब है कि भैया ठंडी में खूब ठंडा हो जाएगा, ठंडी में ये खूब ठंडा हो जाएगा, और जो भाग जितना ही ठंडा होगा वहां पर बर्फ क्या होगी, उतनी ही ज्यादा होगी, वहां पर बर्फ क्या होगी, उतनी ही ज्यादा होगी। है तो क्लियर है ग्लेशियर के पॉइंट ऑफ व्यू से समझ पाए कि नहीं हम लोग? ग्लेशियर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्लियर है, बता लेंगे पश्चिम में ग्लेशियर ज्यादा क्यों है, कारण सब लोग बताइए, बता लेंगे कि नहीं, सब लोग बताइए। जो लोग भैया पढ़ रहे हो जवाब दे दें, रिप्लाई दे दें। क्लियर? चल अब मैं इसको मेटा। अब अगला हम बात कर लेते हैं बन, अगला हम करते हैं बात वनस्पति पर। अब देखो वनस्पति का विकास कैसे होता है। वनस्पति के विकास के लिए दो चीजें जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, पहला है वर्षा और दूसरा है तापमान। तापमान और वर्षा जब ज्यादा होगी, तापमान और वर्षा अगर अधिक है, मैं यहां पर इसको ऐसे कर लेता हूं, ऐसे यहां पर तापमान और वर्षा अधिक होने पर, क्या होगा? वनस्पति अधिक। इसको समझने के लिए कैसे समझें? मॉनसून में क्या होता है, हर जगह हरियाली होती है। मॉनसून के समय जो हरियाली होती है, और मॉनसून के समय जो हरियाली होती है, क्यों? वर्षा खूब हो रही है और हरियाली, पौधे को विकास के लिए क्या चाहिए? टेम्परेचर चाहिए। टेम्परेचर अधिक है और वर्षा अधिक है तो क्या होगा? वनस्पतियों का तेजी से विकास होगा। तो यही चीज यहां पर आपको देखने को मिले। अब देखो, यह जो भाग है, यह वाला जो भाग है पूर्वी भाग। अच्छा, एक चीज और कि जो हम बरस कहीं पर भी जब भी हम वनस्पति के डिस्ट्रीब्यूशन को समझें तो उसके लिए यह वाला जो ग्लोब है ध्यान रखिएगा, यह इक्वेटर वाला जो भाग होता है ना, विषुवत रेखा, आपको पता है यहाँ पर टेम्परेचर ज्यादा होता है, यहाँ पर रेनफॉल अर्थात वर्षा ज्यादा होती है और इसी के कारण यहाँ पर वेजिटेशन ज्यादा होता है। और जैसे जैसे इक्वेटर से पोल की ओर जाएंगे टेम्परेचर कम, वर्षा कम और वनस्पति भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो अब देखो, मैं इसको यहां पर मिटा देता हूं, इसको हमने ऐसे मिटा दिया। तो अब क्या निष्कर्ष क्या निकला कि भैया जो पूर्वी Himalaya है, जो पूर्वी Himalaya है, पूर्वी Himalaya में तापमान क्या है, अधिक है, वर्षा अधिक है और इसी के कारण वेजिटेशन वहां पर क्या होगा, अधिक होगा, वेजिटेशन अधिक होगा। क्लियर। वहीं जो पश्चिमी Himalaya है, पश्चिमी Himalaya, अभी हमने यहां पर देखा कि इसका टेम्परेचर क्या है, कम है, वर्षा भी क्या होगी, कम होगी और इसी के कारण वेजिटेशन क्या होगा, कम होगा। अब देखो ये वाली चीज इसी से जुड़ी हुई है, वर्षा से। वर्षा के लिए क्या चाहिए, अधिक तापमान। वर्षा के लिए चाहिए हमें अधिक तापमान। जब तापमान क्या होगा, अधिक होगा, तभी तो क्या होगा, बाष्पीकरण होगा, तभी क्या होगा, बाष्पीकरण होगा। और जब बाष्पीकरण होगा तो यही बाष्प क्या करेगा, संघनन करेगा और यही संघनन करके क्या करेगा, वर्षा का कारण बनेगा। ये क्या करेगा, वर्षा का कारण बनेगा। तो वर्षा कहां पर ज्यादा होगी, पूर्वी भाग में, और पश्चिमी भाग में वर्षा क्या होगी, कम। क्लियर। तो पूर्वी भाग में वर्षा क्या होगी, अधिक होगी। क्लियर यहां तक सब लोग बताते चलिए, सब लोग बताते चलिए। रटकर ज्योग्राफी अगर पढ़ोगे तो नहीं समझ में आएगा बच्चों, समझ कर पढ़ोगे तो ही क्लियर हो पाएगा। क्लियर?
आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलिए सेशन को शेयर करते रहना बच्चों, है ना, सेशन को शेयर करते रहिएगा। अब देखिए घास क्षेत्र, तो देखो घास क्षेत्र का विकास कहां पर होता है? जहां पर वर्षा क्या हो, कम हो, जहां वर्षा कम। अगर देखो घास और पेड़ में क्या अंतर है, घासों का विकास उन क्षेत्रों में और उस कंडीशन में भी हो जाता है जब वर्षा कम होती है। कहीं पर मिट्टी में अगर नमी कम है तो पेड़ का विकास नहीं हो पाएगा, लेकिन घास का विकास हो जाए। तो जहां पर वर्षा कम होती है वहां पर घास। इसी के कारण देखेंगे तो जो पश्चिमी भाग है, जो पश्चिमी भाग है वहां पर चूंकि वर्षा कम होती है तो पश्चिमी भाग में घास ज्यादा होगा। घास क्या होगी? ज्यादा। और ये जो घास होगी कैसी होगी? ये शीतोष्ण कटिबंधीय घास, शीतोष्ण कटिबंधीय घास। शीतोष्ण कटिबंधीय घास कौन सी होती है? जो ठंडे क्षेत्रों में पाई जाती है। तो पश्चिमी भाग क्या है? ठंडा क्षेत्र है, तो वहां पर क्या है? वर्षा कम होती है और उसकी वजह से जो घास मिलेगी वो शीतोष्ण कटिबंधीय। एकदम साइंस है ज्योग्राफी ना, साइंस है। और इन चीजों को आप किताब में पढ़ोगे ना तो पता नहीं आपका दिमाग चकरा जाएगा क्या क्या कर रहे हैं। और देखो हम लोग कितने आसान तरीके से छोटे छोटे लॉजिक है, इन लॉजिक को बस वहीं पर जोड़ दो। हम चाहते तो जैव विविधता आपको यहां पर लिख सकते थे, लिख सकते थे कि नहीं कि जैव विविधता यहां पर ज्यादा होती है, जैव विविधता पर हम बात करेंगे, घास पर बात करेंगे, लेकिन पहले अगर मैं जैव विविधता पर क्लियर कर देता तो क्लियर ना होता, ये यहां पर होगा। अब देखो जैव विविधता का मतलब क्या होता है कि किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में प्लांट्स और एनिमल की संख्या, ध्यान देना, प्लांट और एनिमल की संख्या और संख्या के साथ, अरे बच्चे ये लिख नहीं पा रहा, ध्यान देना, हाँ हाँ ठीक है, प्लांट्स और एनिमल की संख्या और साथ ही साथ उसमें विविधता, विविधता अर्थात कोई एक एरिया है, मान लो यह एक एरिया है, इसमें एक, एक आपको एक वर्ष मिला कि यहां पर 100 पेड़ पौधे हैं और उस पर निर्भर 20 जीव हैं, और अगले वर्ष देखो यहां पर 10,000 पेड़ पौधे हैं और हजारों जो है कि दूसरे एनिमल्स हैं, तो जैव विविधता क्या हो जाएगी, बढ़ गई। संख्या और विविधता, विविधता का मतलब क्या है कि जो पेड़ हो वो एक ही प्रजाति के ना हो। जैसे कोई बगीचे में जाओ आप और वहां पर आपको पता चले सिर्फ आम ही आम है, फिर अमरूद ही अमरूद है, सिर्फ नीम ही नीम है, तो वहां की विविधता क्या हो गई, कम। तो जहां पर प्लांट्स और एनिमल्स की संख्या और विविधता ज्यादा होगी वो जैव विविधता अधिक होगा।
अब देखो प्लांट्स की संख्या कहां पर ज्यादा होगी, जहां पर टेम्परेचर ज्यादा होगा, जहां पर वर्षा ज्यादा होगा। टेम्परेचर ज्यादा, वर्षा ज्यादा, प्लांट्स ज्यादा, और जब प्लांट्स ज्यादा तो प्लांट्स पर निर्भर एनिमल्स ज्यादा। तो देखो टेम्परेचर और वर्षा क्या होती है, चूंकि जो पूर्वी भाग है, जो पूर्वी भाग है, पूर्वी भाग में क्या होता है, प्लांट्स की जो टेम्परेचर अधिक है, वर्षा अधिक है, तो प्लांट्स अधिक होंगे, और प्लांट्स अधिक होंगे तो इसके साथ एनिमल्स भी क्या हो जाएंगे, अधिक हो जाएंगे। तो पूर्वी भाग में जैव विविधता क्या होगी, ज्यादा होगी। तो लिख दो पूर्वी भाग में ज्यादा और पश्चिमी भाग में कम। क्लियर? क्लियर हो गया? ये जो क्लासेस होती है ना, ये क्लासेस नहीं है। यूट्यूब पर मैंने एक एजुकेटर को अप्रोच किया, मैंने कहा कि सर मैं चाहता हूं कि एक सब्जेक्ट आप हमारे प्लेटफॉर्म पर पढ़ाएं, है ना, जो भी खर्चा होगा थोड़ा बहुत हम आपको देंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि इसको पर आप पढ़ाएं। उन्होंने कहा कि सर यूट्यूब पर एक बार मैं अगर मैं पूरा अपना कोर्स पढ़ा दूंगा तो ख़त्म हो जाएगा, है ना, पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो मैं यूट्यूब पर पढ़ाने को पढ़ाऊंगा लेकिन थोड़ा सा गहराई कम रखूंगा। तो मैंने कहा नहीं सर, गहराई कम रखेंगे तो फिर बच्चों का भरोसा नहीं मिल पाएगा। क्लास वो लीजिए जो आपका हंड्रेड परसेंट है। गुरुजी तैयार ही नहीं हुए, लेकिन हम तैयार हैं। हर क्लास अपने आप में आपको अल्टीमेट मिलेगी। क्लियर? वैभव कहना सर इंग्लिश में भी कराई। नहीं बच्चे इंग्लिश में नहीं हो पाएगा अभी, इंग्लिश में नहीं। ठीक है, चले आगे बढ़े, आगे बढ़े। तो ये हमने ग्रेटर हिमालय के विषय में समझ लिया। अच्छा अब देखिए ये जो महान हिमालय है, अब इसके साथ दिक्कत ये है कि अभी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों, आप सब लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि मैं इसको दोबारा दिखा नहीं पाऊंगा। अभी जैसे मैं ना स्क्रीन चेंज करूंगा ये हट जाएगा, गायब हो जाएगा। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, ताकि ये आपके पास आ जाए, आप इसी के हिसाब से नोट्स बनाइएगा। ले लिए स्क्रीनशॉट ले लिए?
अच्छा, कुछ लोग कह रहे हैं सर नोट कर लिए, very good very good very good, ठीक, बहुत अच्छा। जो लोग नोट्स बनाते हैं ना, देखो कुछ लोग तो पीडीएफ के लिए ही सिर्फ क्लास में आते हैं, उनको लगता है पीडीएफ हमें मिल जाए फिर हमको IAS बनने से कौन रोकेगा। तो मैं उनसे कहता हूं कोई नहीं रोकेगा आपको, आप ही अपने आप को रोक रहे हैं ना, तो दूसरा कोई क्या रोकेगा। जो लोग नोट्स बनाते हैं उनको पता चलता है कि शब्दों का जाल कितना इंपॉर्टेंट होता है, कैसे सेंटेंस फॉर्मेशन किया जाता है, कैसे लिखा जाए। जो सिर्फ पढ़ने में मगन है ना, जब वो आंसर लिखने का प्रयास करेंगे उनके पसीने छूट जाएंगे, चार लाइनें लिख नहीं पाएंगे। क्यों? कभी लिखा ही नहीं, नोट्स बनाने का प्रयास ही नहीं किया, खुद को कुछ समझकर एक्सप्रेस ही नहीं किया। तो मेरे पास टीम दिखाती है, डेली मैसेज आते हैं पचासों, sir answer writing, answer writing. और मैं सही दावे के साथ कह रहा हूं, उसमें से पचास में से चालीस ऐसे ही होंगे जिससे पहले पीडीएफ पीडीएफ चिल्लाते थे, अब उनको पता चले अरे भैया हम तो लिख ही नहीं पाते, अब क्या करें। तो उनको लगता है आंसर राइटिंग करो। आंसर राइटिंग से भी कुछ नहीं होगा। आंसर राइटिंग की क्लास का फायदा वो ले पाएगा जो दिमाग से तैयार हो आंसर लिखने के लिए। मैं कोई ऐसी चीज थोड़ी बताऊंगा कि जड़ी बूटी दे दूं और अब तुम लिखने लग जाओगे। लिखोगे तब ना जब लिखने की माइंडसेट से आप होगे, और अभी अगर माइंडसेट नहीं है तो फिर कब होगा। चलो ठीक, अब आ जाते हैं हम अगले Himalaya पर, और वो है हमारा मिडिल Himalaya. तो हम लोगों ने ट्रांस Himalaya देख लिया, एक सेकेंड, हम लोगों ने यहां पर ट्रांस Himalaya देख लिया, ग्रेटर Himalaya देख लिया। अब हम आ जाते हैं मिडिल Himalaya. इसी मिडिल Himalaya को लघु Himalaya, लघु Himalaya भी बोलते हैं। प्रश्न आएगा इसको मिडिल क्यों बोलते हैं? मिडिल इसलिए बोलते हैं कि जैसे कि हमने कहा ये ट्रांस Himalaya, ग्रेटर, फिर एक Himalaya और फिर इधर शिवालिक। अब ये क्या है, ग्रेटर और शिवालिक, शिवालिक क्या है सबसे दक्षिणी, ग्रेटर क्या है सबसे ऊंचा, इन दोनों के मध्य वाले Himalaya को हम मध्य Himalaya बोलते हैं। और चूंकि इसके ग्रेटर Himalaya से ऊंचाई क्या है, कम है, इसीलिए इसको लघु Himalaya भी बोलते हैं। यह बृहद Himalaya के दक्षिण में स्थित है, देख लीजिए बृहद Himalaya के, यही आपका लघु Himalaya, लघु, ठीक है। तो यह बृहद Himalaya के दक्षिण की ओर स्थित है और इसका जो दक्षिण की ओर ढाल है वह तीव्र है और उत्तर की ओर मंद है। अर्थात इस पर अगर हम इधर से चढ़ने का प्रयास करें तो हमें कठिनाई होगी, उतरने का प्रयास करेंगे तो जल्दी उतर सकते हैं। लघु Himalaya शीतोष्ण जलवायु का क्षेत्र है। शीतोष्ण का मतलब क्या होता है, जहां पर ठंडी, शीत प्लस उष्ण, उष्ण का मतलब होता है गर्मी। तो जहां पर टेम्प, जो शीतोष्ण को इंग्लिश में बोलते हैं टेम्परेट क्लाइमेट। टेम्परेट क्लाइमेट कहां पर होता है, जहां पर टेम्परेचर का भी प्रभाव हो और कोल्ड का भी प्रभाव हो।
दोनों का। तो यहाँ पर शीतोष्ण मतलब ठंडी भी पड़ती है, गर्मी भी पड़ती है। आप कहोगे वो तो सर हमारे यहाँ पर भी मैदानी क्षेत्र में, मैदानी क्षेत्र उष्ण है, वहां पर गर्मी का अनुपात, जैसे हमारे यहाँ पर गर्मी का समय ज्यादा होता है, ठंडी का छोट-, छोटा होता है। यहाँ पर ठंडा मौसम क्या होगा, ज्यादा होगा, गर्मी यहाँ पर छोटी होगी। आप अभी भी चले जाओ तो वहां पर ज्यादा गर्मी आपको नहीं मिलेगी। क्यों? ठंडी का प्रभाव है, ऊंचाई है ना, ऊंचाई के प्रभाव के कारण टेम्परेचर कम हो जाता है। और यहाँ पर चूंकि ये ठंडा क्षेत्र है और इसकी ऊंचाई भी ज़्यादा नहीं है और यहाँ तक पहुँचना भी आसान है, इसी के कारण यहाँ पर पर्यटक स्थल मिलेंगे। तो जो आप हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड जाते हो, वह इन्हीं क्षेत्रों में जाते हो जहाँ पर पर्यटक स्थल आपको ज़्यादा मिलते हैं। शीतोष्ण जलवायु होने के कारण यहाँ लंबी और घास, लंबी घास और हरे घास के मैदान खूब पाए जाते हैं। तो यहाँ पर लंबी लंबी और हरे घास के मैदान क्षेत्र आपको खूब देखने को मिलेंगे। ये घास के मैदानों को अल्पाइन चारागाह बोला जाता है। अल्पाइन क्या है? एक पर्वत, अल्प अल्पाइन जो है एक पर्वतीय क्षेत्र है, उसके नाम पर यहाँ पर पड़ा हुआ है। तो यहाँ का भी टेम्परेचर कोल्ड है और अल्पाइन का भी कोल्ड है, इसी के कारण यहाँ पर जो घासें मिलती हैं उनको अल्पाइन घास बोलते हैं। ये जो अल्पाइन घास है इनको अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नाम, जैसे कश्मीर की घाटी में गुलमर्ग और सोनमर्ग, और उत्तराखंड में इनको बुग्याल या पयार कहा जाता है। तो बुग्याल हो या पयार हो, गुलमर्ग हो या सोनमर्ग, ये क्या है? घास के क्षेत्र हैं। और ये घास के क्षेत्र कहाँ पर हैं? मिडिल हिमालय वाले क्षेत्र में। यहाँ पर लघु हिमालय में अनेक श्रेणियां पाई जाती हैं, जैसे इसको हम पश्चिम में, इस, ये जो मिडिल हिमालय है पश्चिम में इसको हम पीर पंजाल के नाम से जानते हैं, है ना। इसको मध्य वाले भाग में हिमाचल प्रदेश में, इसको हिमाचल में, हिमाचल में इसको हम धौलाधर के नाम से जानते हैं। उत्तराखंड में आएंगे तो इसको मसूरी के नाम से जानते हैं, और जब नेपाल में आएंगे तो इसको महाभारत श्रेणी के नाम से जानते हैं। तो ये चारों क्या हैं? एक ही रेंज है जिसका अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नाम। जैसे एरा, यहां पर पीर पंजाल, आगे की ओर जब बढ़ेंगे तो हम कहां पर आ जाएंगे? हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में इसका नाम होगा धौलाधर। उत्तराखंड में आ जाएंगे मसूरी, नेपाल में चले जाएंगे तो महाभारत की श्रेणी के रूप में, और महा नेपाल के ही कुछ हिस्सों में इसको नागटिबा के नाम से भी जाना जाता है, नागटिबा। अब ये जो उत्तराखंड में आप जाएंगे इस पर्वतीय क्षेत्र में, तो आपको यहाँ पर एक फूलों की घाटी मिलेगी। तो फूलों की जो घाटी का संबंध है जो कि उत्तराखंड में, उसका संबंध किस पर्वतीय भाग से है, या फूलों की घाटी का संबंध किस पर्वतीय रेंज से है? मिडिल हिमालय से। ठीक है। श्रेणी में स्लेट, चूना पत्थर व क्वार्ट्ज की अधिकता ही नहीं पूछेगा। ठीक है।
बृहद हिमालय और मध्य हिमालय के बीच में कुछ समतल घाटियां पाई जाती हैं। बृहद हिमालय और मिडिल हिमालय, देखो दो पर्वतीय बीच के बीच ये पर्वत भाग है, ऊंचे ऊपर उठे हुए, इनके बीच में कोई घाटी होगी, तो इस घाटी में कई घाटियां, जैसे कश्मीर की घाटी हम देखते हैं, कुल्लू कांगड़ा की घाटी देखते हैं, तो ये जो घाटियां हैं ये पर्वतों के भाग में पाई जाती हैं, इसमें जनसंख्या का बसावट आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद आ जाते हैं हम शिवालिक या बाहरी हिमालय देख लेते हैं। सबसे दक्षिण क्यों, बाहरी क्यों? क्योंकि हम यहां से अब हिमालय से बाहर हो जाएंगे और इसका नाम क्या है, शिवालिक, है ना। और ये जो शिवालिक है सबसे दक्षिण की ओर है, इसकी जो औसतन आप ऊंचाई देखेंगे वह लगभग बारह सौ मीटर है, अर्थात सबसे कम ऊंचा पर्वतीय भाग है। और ये जो शिवालिक है सबसे दक्षिणी भाग है जिसकी ऊंचाई क्या है, कम है। शिवालिक के विषय में ये माना जाता है कि अभी भी बन रहा है या इस पर अभी भी दबाव की क्रिया हो रही, और सबसे नवीन है, सबसे पहले बना ट्रांस, फिर ग्रेटर, फिर मिडिल, फिर शिवालिक बना है। तो शिवालिक शब्द की उत्पत्ति देहरादून के नजदीक शिवावाला में पाए जाने वाले जो चट्टानी, अर्थात उत्तराखंड में जो देहरादून क्षेत्र है वहां पर जो चट्टानें मिलती हैं वही चट्टानें जो पूरे रेंज में मिलती हैं उसको हम शिवालिक के नाम से बोलते हैं। शिवालिक के दक्षिणी ढाल अधिक तीव्र है, अर्थात इस घाटी में है ना हमें ऊपर नीचे कुछ भाग कटे हुए देखने को मिलते हैं। शिवालिक जो है कि कुछ वो अगर हम देखें तो इसका जो विस्तार जो है वह पश्चिम से पूरब की ओर इसका भी विस्तार देखने को मिलेगा। और यही शिवालिक आकर इधर आकर कुछ पहाड़ियों के रूप में क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है, जिनके नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। अब देखो यहाँ तक मैंने समझाने का आपको काम किया, समझाने का काम किया, लेकिन हमारे साथ दिक्कत एक ये है कि अब यह जो सिस्टम चल रहा है इसकी लाइट जो है बंद होने वाली है, मतलब बैटरी बची है एक परसेंट, तो इसलिए मुझे तुरंत क्लास रोकना पड़ेगा, नहीं तो क्लास अपने आप बंद हो जाएगी। अब मैं इसका क्या करूंगा, शिवालिक का आपको दूंगा पीडीएफ और शिवालिक को पढ़ लीजिएगा। कोई कंफ्यूजन हो तो आप पूरा अपना व्यवस्थित प्रश्न लिखकर भेज दीजिएगा, कमेंट में बता दीजिएगा, मैं बता दूं। जिस तरह से मैंने बताया उसी तरह से ये पीडीएफ आपको मिलेगा, उसको पढ़िएगा। पीडीएफ कहाँ मिलेगा, Telegram के ये जो हमारा वीडियो देख रहे हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, उसमें में हमारा Telegram चैनल है, दो Telegram चैनल होंगे, दोनों में से कोई ज्वाइन कर लीजिएगा, वहीं पर आपको पीडीएफ मिलेगा, क्लास की सूचना मिले। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तब तक लाइट आ जाएगी, हम लोग आपको पहले ही सूचित कर लेंगे और आप क्लास में आइए, मिलते हैं। Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Session को जरूर शेयर कर देना बच्चों, है ना, नहीं तो क्लास बंद हो जाएगी, ठीक है। सेशन को जरूर।